हेलो स्टूडेंट्स, अगर इस चैनल पे आप पहली बार हो या नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। साथ ही बेल आइकन को दबाइए ताकि आने वाले वीडियोस आप तक जल्द पहुंच सके। और कमेंट बॉक्स में मुझको कमेंट कर कर भी बता सकते हैं। अब आज का टॉपिक है हमारा मैथमेटिक्स। कई लोग ये सोचते हैं कि मैथमेटिक्स बहुत ही टफ सब्जेक्ट है और मैथमेटिक्स को हम सॉल्व नहीं कर सकते। देखिए डियर स्टूडेंट्स, अगर जो सब्जेक्ट हमको आसान लगता है उसको हम फ्रेंडली फील करते हैं और जो सब्जेक्ट हमको टफ लगता है उसको हम दुश्मन की नज़र से नज़र से देखते हैं। अगर हमको सब्जेक्ट नहीं आ रहा तो उसका रीज़न क्या है? क्योंकि हम जो फर्स्ट क्लास से पढ़ते हुए आ रहे हैं वही मैथमेटिक्स अभी तक है, तो हम मैथमेटिक्स सॉल्व नहीं करने का रीज़न क्या है, हम मैथमेटिक्स सॉल्व नहीं क्यों कर पा रहे हैं, तो इसको हम पहले गौर से देखना चाहिए। जब तक कोई भी सब्जेक्ट के आपको फंडामेंटल्स अच्छी तरह याद ना हो तब तक आप कोई भी मैथमेटिक्स को या कोई भी सब्जेक्ट को आप सॉल्व नहीं कर सकते। सिर्फ मैथमेटिक्स से नहीं, दूसरा सब्जेक्ट भी अगर सॉल्व करना है आपको तो उसके बेसिक्स आना बहुत ज़रूरी है। उसी तरह मैथमेटिक्स को आप देखेंगे तो मैथमेटिक्स के भी फार्मूलास है, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, ये सब अगर हमको अच्छे आएंगे तो मैथमेटिक्स भी हमको बहुत अच्छा समझ में आएगा और अच्छा सब्जेक्ट लगेगा। दूसरे सब्जेक्ट में मुकाबले में अगर आप चेक करेंगे तो मैथमेटिक्स ही बहुत ही ईजी सब्जेक्ट है और इसको ट्रिकी से हम पढ़ सकते हैं। अगर आप मेरे वीडियो से अगर चेक करेंगे तो उसके अंदर मैं ट्रिक से पढ़ाया हूँ, कोई भी लेंथी क्वेश्चन या ज़्यादा उसको हार्ड तरीके से सॉल्व नहीं किया, अगर इजी तरीके से सॉल्व किया हूँ ताकि आप लोग सॉल्व कर सकें। और 10th क्लास के स्टूडेंट्स अगर चेक करेंगे तो आप लोग 9th क्लास से भी 10th क्लास की रीडर बहुत ईजी है। आप लोग एक बार गौर करके देखिए, टेन नाइन्थ क्लास की रीडर बहुत ही हार्ड थी, उसके मुकाबले में 10th क्लास की बहुत ईजी सब्जेक्ट है। और हमको दुनिया का मटेरियल ऑनलाइन पर भी पड़ा हुआ है, हम उस पर देखकर भी मैथमेटिक्स सीख सकते हैं। कोई भी सब्जेक्ट हमारे लिए हार्ड नहीं बनाना चाहिए और हम अगर हार्ड दिखता है तो हम उसको दुश्मन की निगाह से देखते हैं सब्जेक्ट को। अब मैथमेटिक्स ई हार्ड हमको क्यों लगता है? क्योंकि हम मैथमेटिक्स पे ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं देते, जिसकी वजह से हमको हार्ड लगने लगता है। इसके लिए सबसे पहले आपको क्लासेस रेगुलरली अटेंड करना पड़ेगा और क्लासेस में जो सब्जेक्ट आपको सिखाए हैं वो सब्जेक्ट अच्छी तरह आपको सीखना पड़ेगा, तभी आप मैथमेटिक्स कर सकते हैं। और मैथमेटिक्स सॉल्व करने के लिए बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की भी ज़रूरत होती है। जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो कोई भी सब्जेक्ट आपको याद नहीं रहेगा। स्पेशली मैथमेटिक्स ज़्यादातर प्रैक्टिस का सब्जेक्ट है। अब ये मैथमेटिक्स हार्ड क्यों है, इसका मैं एक एग्जाम्पल आप लोगों को समझा रहा हूँ। देखिए, सबसे पहले मैथमेटिक्स एक गेम है, 11 प्लेयर्स का गेम है ये। ये 11 प्लेयर्स के गेम को हम सिर्फ अकेले खेलना है। ये 11 प्लेयर्स गेम को सिर्फ ओनली अकेले खेलना है, वो हमको खुद खेलना है। यहाँ पर लिखा हुआ but is play only single player. तो 11 प्लेयर्स के गेम को हमको अकेले ही खेलना है। वो 11 प्लेयर्स क्या है हम देखेंगे।
अब देखिए 11 प्लेयर्स क्या है। पहले है मेथड। जब तक हमको मैथमेटिक्स में मेथड फॉलो नहीं कर सकेंगे कोई भी हमको मैथमेटिक्स सॉल्व नहीं कर सकेंगे। दूसरा है अटेंशन, तवज्जो। हम ज़्यादा तवज्जो देंगे तो हम मैथमेटिक्स आसानी से सीख सकते हैं। तीसरा है ट्रिक, ट्रिक से हमको मैथमेटिक्स सॉल्व करना होगा। और चौथा है हैबिट, हमको मैथमेटिक्स करने की भी हैबिट होते जाएंगी तो हमको बहुत आसान लगेगा, अरे इतना ईजी है, हम महसूस कर सकेंगे। उसी तरह एंडोरेंस, ई से है एंडोरेंस। एंडोरेंस माने बर्दाश्त करने की ताकत। अगर कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा हमको सॉल्व करना है, उसको प्रैक्टिस करना है, सब्र से सॉल्व करना है। उसी तरह एम से मूड, मैथमेटिक्स करते वक्त भी हमारा ध्यान एक ही तरफ होना चाहिए, इधर उधर हुआ तो हम मैथमेटिक्स सॉल्व नहीं कर सकते। उसके बाद ए से आता है अटेंशन, मैथमेटिक्स करते वक्त हम अटेंशन भी हमको होना चाहिए। तो उसके बाद आता है टी, टी माने ट्रैक। मैथमेटिक्स सॉल्व करते वक्त एक ट्रैक पे हमको चलना होगा, मल्टीप्लिकेशन के क्वेश्चन को मल्टीप्लाई ही करना होगा, डिवाइड के क्वेश्चन को डिवाइड ही करना होगा, इस तरह एक ट्रैक पे हमको चलना होगा। और I for interest आता है, हमको मैथमेटिक्स में बहुत इंटरेस्ट भी होना चाहिए और दिलचस्प लेके सॉल्व करेंगे तो हम सॉल्व कर सकते हैं। और सी फॉर है कंसंट्रेशन, हमको मैथमेटिक्स पे कंसंट्रेशन भी करना होगा। और एस से आता है सिंसियरिटी, सिंसियरिटी भी से भी सॉल्व करना होगा। 11 अगर वर्ड्स है मैथमेटिक्स में, 11 वर्ड्स है, ये 11 प्लेयर समझेंगे। ये 11 प्लेयर का गेम सिर्फ अकेले ही खेलना है, हमको ही खेलना है, तभी हम मैथमेटिक्स आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप लोग देखिए सॉल्व कीजिए, आपको खुद आसान लगेगा, दूसरे सब्जेक्ट के मुकाबले में आपको मैथमेटिक्स बहुत ही आसान लगेगा। ऐसा नहीं है कि हम इसको सॉल्व नहीं कर सकते, सिर्फ हम बना लिए कि हार्ड है। अब देखिए इसके लिए हमारे पास क्या करना चाहिए, सोचिए। अगर कई लोग ये सोचते हैं कि हमारे पास मकसद है, पर वो मकसद गोल नहीं है, टारगेट नहीं है, सिर्फ वो ख्वाहिश है, डिज़ायर है हमारी। अगर अपनी ख्वाहिश को ही अपना मकसद समझकर आप चल रहे हैं तो आपको पता है कि आपका मकसद या गोल क्या है। अगर इस तरह आप मकसद को आप अपने डिज़ायर ख्वाहिश को ही मकसद चल रहे हैं तो ये बेकार है, ये आपको आगे काम आने वाला नहीं है। अगर आपको गोल है, आप एक टारगेट है, वो टारगेट को आप रीच करना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, बहुत ज़्यादा मेहनत करना होगा। अगर आप सोच रहे हैं कि मेरी ख्वाहिश ही मेरी टारगेट है, ये गलत है, क्योंकि कई लोग अपने ख्वाहिश को ही टारगेट कर रहे हैं। मैं सोच रहा हूँ कि मैं लीडर बनूँ, मैं अच्छा फर्स्ट डिवीज़न में पास हूँ, मैं क्लास फर्स्ट हूँ, ये हम लोग ख्वाहिश ज़ाहिर कर रहे हैं, लेकिन उसके मुताबिक हम मेहनत नहीं कर रहे। अगर टारगेट रखेंगे हम और हमारा एक एम होगा तो उसके मुताबिक हमको क्या करना होगा, आपको उसके मुताबिक सॉल्व भी करना होगा। सिर्फ हम ख्वाहिश नहीं रखना है, कोई भी चीज़, चाहे मैथमेटिक्स रहो, चाहे साइंस रहो, चाहे तेलुगु रहो, सिर्फ ख्वाहिश नहीं, उसके मुताबिक उस सब्जेक्ट की ग्रिप को हमको पाना है। अगर सब्जेक्ट की ग्रिप अगर हम पाएंगे तो ही हम आगे बढ़ सकते हैं। अगर किसी के पास टारगेट है, किसी के पास एम है, तो वो इंसान कैसा रहता है, वो इंसान सबसे स्मार्ट होता है। जिसके पास टारगेट है, जिसके पास एम है, वो इंसान सबसे स्मार्ट रहता है। जिसके पास सिर्फ ख्वाहिश है वो इंसान स्मार्ट नहीं रहता है। स्मार्ट का मतलब ये नहीं कि मैं स्मार्ट का मतलब बहुत खूबसूरत ये नहीं है, स्मार्ट का मतलब है अक्लमंद। अब इसके वर्ड्स को हम देखेंगे, स्मार्ट किसे कहते हैं। देखिए S M A R T smart है। अब इसका फुल फॉर्म हम देखेंगे। हम तैयारी कर रहे हैं तो एस से आता है स्पेसिफिक। स्पेसिफिक मतलब मैं क्लास में फर्स्ट डिवीज़न में आना चाहता हूँ, तो मैं फर्स्ट डिवीज़न में आना ये स्पेसिफिक है, मतलब कितने मार्क्स है, आपका टारगेट क्या है, इससे कहते हैं हम स्पेसिफिक। उसके बाद सेकंड वर्ड आता है ए, अचीवेबल। हम वहाँ तक पहुँच सक रहे क्या? मैं सोच रहा हूँ मैं फर्स्ट डिवीज़न में पास हो रहा हूँ, लेकिन फर्स्ट डिवीज़न कितने मार्क्स है, sixty percent, seventy percent, eighty percent, क्या मैं ये वहाँ तक पहुँच सकता हूँ क्या? अगर एटी परसेंट है तो मेरे पास कितना वक्त है पढ़ने के लिए, मैं एटी परसेंट ला सकता हूँ, उसके बाद हंड्रेड परसेंट ला सकता हूँ। इसको कहते हैं हम अचीवेबल। नेक्स्ट थर्ड वर्ड है रियलिटी। रियलिटी के माने सचमुच अगर हम लोग हंड्रेड परसेंट मार्क्स लाना चाहते हैं या फर्स्ट डिवीज़न में पास होना चाहते हैं, क्या सचमुच हम लाएंगे? हमने हमारे पर हमको कॉन्फिडेंस है? तो रियलिटी, रियलिटी होना चाहिए, झूठ नहीं। हम मैं सोच रहा हूँ कि एग्जाम्स है, मैं फर्स्ट डिवीज़न में आऊँगा, फर्स्ट डिवीज़न आऊँगा, एग्जाम्स आ रहे हैं लेकिन उसके मुताबिक पढ़ रहे नहीं आप लोग, सिर्फ सोच रहे आप लोग, ख्वाब देख रहे कि फर्स्ट डिवीज़न, लेकिन आपके अंदर रियलिटी नहीं है, तो क्या हो जाएगा, ये आप अचीवेबल या आपका टारगेट रीच नहीं कर पाएंगे। लास्ट वर्ड है, लास्ट वर्ड है T for time bound. Time bound ये बहुत मैजिक फिगर है। वक्त कितना है हमारे पास, अभी हमको तीन महीने दो महीने एग्जाम है, तो कौन से सब्जेक्ट को हम कितना टाइम देंगे और कौन से सब्जेक्ट में हमको कितने आंसर सर पढ़ना है और कितना टाइम देंगे तो हम हमारे टारगेट को रीच कर सकते हैं। ये है टाइम बाउंड। एक आप टाइम टेबल बनाना चाहिए जिसके लिए ये सब्जेक्ट को इतना वक्त दूंगा, इतने सब्जेक्ट में ये सब, ये इतने वक्त में ये सब्जेक्ट मुझको कंप्लीट करना है और दूसरे सब्जेक्ट को इतने वक्त में कंप्लीट करना है तो मुझको इतने मार्क्स आएंगे। ये टाइम बाउंड है। अगर आप इसको टाइम बाउंड को अमल करते हुए चलेंगे तो आप आसानी से अपने टारगेट को, अपने एम को आप रीच कर सकते हैं। अगर टाइम आप वेस्ट करेंगे, कल एग्जाम से अरे जाने दो, तीन महीने एग्जाम से है ना, अभी से पढ़ के क्या करेंगे, भूल जाएंगे, ऐसा नहीं। अगर आपसे अभी से उसी की तैयारी करेंगे तो आप बहुत अच्छे मार्क्स ला सकते हो। वक्त तो बहुत है, लेकिन वक्त जैसे जैसे करीब आते जाएगा आपका टेंशन और बढ़ते जाएगा और आपको सब्जेक्ट पे कंसंट्रेट नहीं कर सकेंगे। इसलिए अभी से हमको सेवन सिक्सटी या एटी परसेंट मार्क्स नहीं लेना है। अगर हंड्रेड मार्क्स का है तो पेपर हंड्रेड का ही हम करके आएंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले रिवीजन आपको अच्छी करनी पड़ेगी और उसके बाद एग्जाम्पल एक्सरसाइज भी अच्छी तरह सॉल्व करना पड़ेगा और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर्स उसको भी आपको रिवाइज करना पड़ेगा और फार्मूलेस रिवीजन एक्सरसाइजेस जो भी है आपको वीक में वन टाइम उसको रिवाइज करना पड़ेगा और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस बनाकर आपको पढ़ना पड़ेगा, तभी आप अपने टारगेट को रीच कर सकते हैं, अच्छे मार्क्स से पास हो सकते हैं। तो इसलिए मैथमेटिक्स के हद तक बिल्कुल मत डरिए, आप मैथमेटिक्स बहुत इजी सब्जेक्ट है, आपका सिर्फ ये फोबिया है, मैथमेटिक्स फोबिया ने मैथमेटिक्स की हैबत या डर कहते हैं उसको, वही है। लेकिन मैथमेटिक्स बहुत आसान सब्जेक्ट है। अगर आप रेगुलरली मेरे चैनल को फॉलो करेंगे तो आपको आसानी से हर क्वेश्चन समझ में आएगा और एक एक स्टेप, एक एक क्वेश्चन, रोज़ एक एक क्वेश्चन प्रैक्टिस करते जाइए, आप पूरे एक्सरसाइज आसानी से समझ सकेंगे। Best of luck.